नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों आपको पता हिए कि मैंने ग्लू रोड के ऊपर एक वीडियो बना रखी है जिस पर मैंने बता है कि किस तरह से आप अपने बिजन्स को रेइस्टर कर सकते हैं तो आज की वीडियो एक्शलिव उसी से रेलेटिड है मैं आज आ अपर प्रेडर को सिरफ निस्टर कर सकते हैं लिस्टिंग कर सकते हैं इस वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब तीजिए बैल आइकन दबाईए ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप कोई भी वीडियो मिस्स ना करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आजाए तो लाइक कर दीजेगा शेर कर दीजेगा अपने दोस्तों के सा तो प्लीज जा करके फॉलो कीजिए उनके जो लिंक्स है वो इस वीडियो में शो कर रहे होंगे तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को और चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्कील पर तो दोस्तों सबसे पहले आप अपना ब्राउजर ओपन कर लेंगे और इसमें आप अपनी जो लिस्टिं करनी है उसके लिए आपको प्रोड़क्ट इन इंवेंटरी सक्वें और यहां पर आपको दो उप्छन दिखर है आग नीव प्रोडक्ट एकसेल अपलोड ए गूदियुप्रड्रिक्त उपलोड करने के लिए होता है और एकसेल अपलोड जो बुलक ल वोमेंस के, मैं वोमेंस पर जाता हूँ, और यहां पर मुझे फुटवेर पर जाना है, उसके बाद slipper और flip-top पर जाना है, उसके बाद यह जो second step है, वो इसको इस फाइल को आपने डाउनलोड कर लेना है, so download कर लेते हैं so दोस्तों मैंने ओलरी फाइल दाउनलोड कर लग किया इसको मैं इसको further cancel कर देता हूँ so यह फाइल दाउनलोड होने के बाद आपने इस फैल को open करना है दोस्तों मैंने फाइल ओलरी फिल कर लग किया है तक आप लोगो का टाइम वेस्ट ना हो अब मैं एक एक करके बताएता हूँ कि इसमें आपको फिल किस तरह से करना है और यह धियान रहे कि यह Excel फाइल हो सकता है कि आपके प्रॉडक्त के हिसाब से कुछ डिफरेंट दिखे तो उसमें भी mostly जो सेल्स हैं वो सेम ही रहेंगे जादा डिफरेंस नहीं रहेगा मैं बताता हूं इसमें सारे सेल आपको फिल नहीं करना है इसमें जो पहला सेल है यूज आएडि वो आपने फिल बिल्कुल नहीं करना है विकोग यह ग्लो रोड कुद करता है उसके बाद धोस्तों आता है पेरेंट ठाइल कोड स्टाइल कोड और I said ये आपके ladp की hag कैडिगरी इसमें इसमें fill करनी हो एक अगर आप फिल करना रहे हैं आपको पर है कि आपने पucharist aqone क्वस्ट बनाया है नहीं बनाया है इसके यह आइडिया आपने जरूरτα की ओती ही अता ऑर इसको अगर आप फिल नहीं है उसके बाद दोस्तो प्राड़क्त टाइटल आपने मेंचिन करना है एक ब्रीफ जो है, वह मेंचिन करना है ताक है आपके प्राड़क्त को लोग समझ सकें टाइटल से आप सिर्फ शूज नहीं लिखेंगे अगर लेट सब्सक्राइब को स्लीपर हैं मेरे वोमेंच के synthetic women's slipper so this clarity मिल जाती है कि वो प्रोडक्त क्या है और उसके कलर के बारे में या उसके material के बारे में एक ब्रीफ आइडिया मिल जाता है यह जरू मेंचन कीजिएगा उसके बाद दोस्तों आपने MRP मेंचन करनी है आपने प्रोडक्त की और उसके बाद अपने Selling Price Mention करना है Selling Price यह आपका Transfer Price जो ग्लो रोड आपको देगा आपके प्रोडक्त के ऊपर और ग्लो रोड इसके ऊपर Shipping Charges और Commission अपनी चार्ज करता है यह आप पे जो भी price mention करना है यह वह price mention करना है जो आपको glow road से चाहिए इसमें आप glow road की commission add नहीं करेंगे और नहीं इसमें shipping charges एड़ करेंगे ओर अपने managers से भी जरूर बात कर लीजेगा मैं किसी भी product पे shipping charges अलग से charge नहीं करता हूँ यह सिर्फ transfer price है because glow road जो है वो अलग से charge करता है उसके लिए दोस्तों उसके बाद आपने color mention करना है अपना product का material mention करना है जो भी material use हुआ है type mention करना है और दोस्तों यह जो categories है color, material, type, size, foot length यह सारी चीज़ें जो है एक particular guideline के हिसाब से होती है उसके लिए आपको example sheet आप देख सकते है यह इसकी example sheet है इसमें आप देख सकते है कि color mention है, material mention है, type mention है, size, style, design type यह सारी चीज़ें mention है तो इसके according ही आपने fill करना है उस sheet में और इसके अलावा कुछ और अगर अपना word डालेंगे तो यह आपका जो listing है वो reject हो जाएगी तो make sure आप यही चीज़ें डालें इन्ही में से जो आपके product के साथ nearest match हो वह ही आप mention करें और दोसों यह सारी चीज़ें mention करने के बाद आपने एक description mention करनी है इस section में और यह description आपके जो product के बारे में है थोड़ी detail information आपने देनी है और अची चीज़ें इसमें mention करनी है और कुछ ऐसे word यूज़ करने है ताकि आपके जो product को की product की जो detail है वो काफी अच्छी दिखे अच्छी समझ में है लोगों जैसे मैंने footwear के बारे में लिखा हुआ है made from out of good quality material which is durable and to wear we provide you variety of design and style with unique straps and soles these stylish shoes are perfect inspiration for fashionable look so इस तरह किसे चीज़ें आप mention कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आपने जो photos है अपने product की वो आपने mention करनी है यहापे उसके link यहापे डालने है जो first image रहेगी वो make sure या तो आप उसको as a 45 degree जिसमें आपको overall वो product के बारे में सब कुछ दिखे या फिर कोई model shoot हो वो ज़रू डालेगा जो highlight image है जो highlight picture है आपके सारे images में से वो image आपने इसमें डालनी है अपने product की उसके बाद दोस्तों further उसके side, front, back यह सारी images आप इसमें डाल सकते हैं तो इनके link डालिएगा और दोस्तों यह link के लिए अगर आपको नहीं समझ में है तो मुझे बताएगा मैं आपको बताऊँगा किस तरह से link generate करना है इसमें make sure कि आप वही link डालें जो यह chloro support करता हो मैं suggest करूँगा कि आप dropbox यूज करें बट एक बड़ चेक कर लीजेगा glow road के साथ उसके बाद दोस्तों आपने अपने प्रोड़क का जो hsn code है वह mention करना है अब product to product यह vary करता है तो मेरे footwear के लिए 6402 है तो मैंने वह डाला हुआ है उसके बाद GST percentage आपने डाली है जो भी आपके product के हिसाब से है उसके बाद आपके product का weight डालना है जो आप packaging करेंगे उस packaging की length क्या रहेगी उसकी width क्या रहेगी और उस package का including material weight क्या रहेगा यह सब चीज़े इतनी important नहीं है बट आप mention कर देंगे तो better रहेगा उसके बाद दोस्तो country code आपने mention करना है जहां से भी product आया है अगर within India आगी आया है तो आप India mention करेंगे अगर चाइने से आया है किसी और country से आया है तो वह आप mention करेंगे तो दोस्तो यह Excel आपने ready कर लेनी है और यह Excel आपने अपने manager को भेज देनी है manager जो है आपके इस products की listing खुद कर देगा दोस्तो यह मैं इसलिए बोल रहा हूं because option तो वैसे है glow road की website पे कि आप manually खुद भी आप upload कर सकते हैं बट होता किया है कि अभी वह option active नहीं है और जब भ दिखा सकता हूं मेरी screen पे मैंने upload करना की कोशिच की थी बट वह fail हो गई थी दोस्तो यह देख सकते हैं यहां पे जो मैंने file डाली दी system validation यह fail हो चुका है तो इसलिए दोस्तो मैं यह suggest करूंगा कि आप सीधा अपने manager को भेज दें और वही आपकी जो listing है वह आपको आपकी manager कौन है तो उसके लिए आप टिकेट रेस कर सकते हैं seller support पे और वहां से आपको आपके manager के बारे में बता दिया जाएगा अगर आपको नहीं मालूम है तो वह manager से आप बात कीजिए उनको mail कीजिए अपनी listing और वह आपकी listing active करवा देंगे तो दोस्तों एक बार जब आपकी order आने शुरू हो जाएंगे और दोस्तों इस glow road की मैं पूरी series बनाने वाला हूँ अल्री मैंने registration का बना रखा है आज मैंने listing के लिए बना दिया है further मैं इसके और भी वीडियो बनाने वाला हूँ तो मेरी पूरी series जरूर देखेगा ताकि आपको एक particular portal के वारे में complete details complete information हो जब आप अपना product या अपना business इस पर लिस्ट करें और अपना business करें तो दोस्तों I hope आपको ये video समझ में आ चुकी होगी कि किस तरह से आपको listing करनी है अगर आपके कोई doubts है तो मुझे comment में जरूर बताएगा मैं उनके answer करूंगा और अगर आपको ये video पसंद आ जाए त share कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ और दोस्तों मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन दबाईए ताकि आपको मेरे हर वीडियो की notification मिलती रहे और आप कोई भी वीडियो में इस ना करें तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई